इतिहास अध्या साथ बदलती हुई संस्किर्ती परंपराएं पुन जागरण के बारे में मैं आज आपको पढ़ाने जा रहा हूँ और समझाने जा रहा हूँ पुन जागरण का यूग महात्पूर्ण परिवर्तनों का यूग था जिसमें बहुत कुछ मर्ध कालीन था कुछ इस्पस्त आधनिक तथा कुछ स्वयम में विशिश्च था इसने मर्ध तथा आधनिक यूग के बीज के रिक इस्थान को पाड़ दिया किन्तु इसके साथ ही यह महान राजनेतिक, समाजिक एवं बौर्धिक जागरती का संस्क्रितिक काल था गर्ध अध्या में हमने यूरोब में मर्ध काल में विशित सामंद बात के इतिहाद और उसके पतन के कारणों आधी का अध्यन किया था सामंद बात के पतन के साथ ही चौद्मी सताबदी से सत्रमी सताबदी के अंत तक यूरोब के अनेक देशों में नगरों का तेजी से विकास हो रहा था और नगरों की संख्या में ब्रद्धी हो रही थी वास्ताव में यह काल एक विशिष नगरी संस्किती के विकास का काल था इस काल में फ्लोरेंस, वेनिस और रोम जैसे महात्पून, नगर, कला और ग्यान के प्रमुक्किन बन गए थे विक्षित होती विशिष नगरी संस्किती ने लोगों को यह सोचने के लिए प्रेडित किया कि वे गाउं के लोगों से अधिक सब हैं इसी काल में मुद्रण के अविस्कार ने लोगों की सोच को और अधिक विक्षित किया वे अपने आधुनीक विश्व की तुलना युनान वा रोम की प्राचिन दुनिया से करने लगे इस काल में कलाकारों और लेखोकों को अभिचार्थ वर्ग से प्रोष्चाहन प्राप्ठ हुआ जिसके पंदान सरूप नवीन समाजिक, आर्थिक एवं सांस्क्रितिक प्रवर्टियों का उड़ हुआ जिसने ना केवल यूरोप को अपटु पूरे बिश को प्रभाविक किय इन नवीन प्रवर्टियों का उड़ह हुआ जिसने ना केवल यूरोप को प्रभाविक किया इन नवीन प्रवर्वर्टियों के परणाम सरूप मद्द कालिन सांस्क्रितिक परंपराओं में अनेक महात्पुन बला हुए जिनका अध्यन हम इस अध्या के अंतर्गत करेंग मैं आपको बताने जारा पुनह जागरण ये क्या होता है इसके बारे मैं आपको बता रहा हूं नवीन के अव्तरण की सूचना देने वाला पुनह जागरण इतिहासिक दिश्टी से कुनह जागरण की कोई सहज और इस्पस्ट परिभासा नहीं दी जा सकती है पुनह जागरण सब्द का अर्थ पुन जनम अत्वा फिर से जागना अत्वा समाप प्राय अफ्षेशों का पुन उद्धार व्यापक अर्थ में पुनह जागरण का अभिप्राय उन सभी परिवर्टनों से हैं जो मद्ध युग से आधनित युग तक हुए वास्तव में बहुमुखी विकास्ता काल्था जिसे कारण मनुस्थ की सिंतन, सक्ति, प्रयोग, बुध्धी तथा दुस्ती कोण में महान करांती कारी परिवतन आये थे पुना जगरण ने मद्ध, युगीन, आडंबरो, अंद्विश्वासों एवं प्रथाओं को समाप कर दिया और उसके इस्तान पर व्यक्ति बाद, भौतिक बाद, स्वतंतिता की भावना, उन्नत, आर्थिक व्यवस्ता एवं रास्त बाद को इस्थाफित किया पुना जगरण का युग महात्पूर्ण परिवर्तनों का युग था, जिसमें बहुत कुछ मर्द कालीन था, कुछ इसपस्ट आजनिक तथा कुछ स्वम में विशिष्ट था, इसने मर्द एवं आजनिक युगों के बीच के रिक इस्थान को पाड़ दिया परंतु इसके साथ ही यह महान राजनेतिक, समाजिक एवं बौधिक जगरटी का सांकर्टिक काल्था इसी प्रकार रावट इर गेंग ने पुन जगरण के विशे में लिखा है व्यापक तोर पर रेंशा का अभिप्राय मर्द युग से वर्तमान युग को प्रारम करने के उन सभी परिवर्टनों से हैं जिनके द्वारा सामंत साही का पतन, प्राचीन साहित का अध्यन, छापे कहाने का आरम, बारूर एवं कुटु नुमा का अविश्कार नए व्यापारिक मारगों का आरम, अमेरिका की खोज, एवं प्रारम्बिक पुझी बात का आरम, इत्यादी हुए सेमित रूप से इसका विप्राय उन विशेश सांस्क्रितिक परिवर्टनों से हैं जो सन 1300 से 1600 इस्वी तक हुए थे पंडित जवाहलाल नहरू का मत्व, पुन्जागरान का अर्थ, विद्या का पुन्जनम तथा कला, विज्ञान, साहित और यूरोपी देशों की भासा का विकार्थ, सेवाइन के अनुसार, पंडित जागरान एक संयुक अभिवेक्ष है, जिसका प्रयोग मर्द्यकाल के अंत्मे और आधनिक युक के आरम के समय, जुष्टी गोचर सभी बौर्दिक परिवर्टनों के लिए किया गया था, डाक्टर लाल बहादूर वर्मा ने कहा है कि कोई समाज किसी काल विशेश में जागरत होता है, और फिर किनी कारणों से वे समाज अंधकार ग्रस्ट हो जाता है, कुछ सताब्दियों के बाद पर्सितिया अनुपूल होने लगती है, शेतना लोटती है, विशारों और कलाओं के छेत में फिर से जीवन लोटता दिखाई पढ़ने लगता है, और इत्यास सार उसे उन्हे जागरण की संग्या देता है, उक्त विभिन विद्वानों के कथन के आधार पर यह कहा जा सकता है, यह तो मानव मस्तिक की एक अनुखी जिग्यासापूल इसकिती थी जिसके फल्षरू मद्द कालीन अंद विश्वासपूल बिचारों के प्रती अश्रद्धा उस्पन हुई और अधिकांस उन सभी बा में दिखलाई पड़ती है, कोना जागरान कोई धार्मिक या राज्यतिक आंदोलन नहीं था, यह एक संस्कितिक आंदोलन था, जिसका प्रदुभाव सरपसम इटली में हुआ, लेकिन सिग्र ही उसका पसार फ्रांस, इंगलेंड, जर्मनी, साहिज, संपूं, यूरोप के विभिन देशों में हो गया, यह एक संस्कितिक आंदोलन था, जिसमें प्राशीन यूरोप से प्रेड़ना लेकर नए यूरोप का निर्मान हो रहा था, पुनाय जागरान की जो विशेष्टा हैं, उसके वारे मैं आपको बतला रहा हूँ, पुनाय जागरान की जो प्रमुग विशेष्टा हैं, पहला है स्वसंत्र चिंचन को प्रोश्चाहन, पुनाय जागरान ने स्वसंत्र चिंचन की विशाध्हारा को प्रोश्चाहन प्रदान किया, मर्द काल में व्यक्ती के स्वसंत्र एवं चिंचन, पुनर जागरान के कारण व्यक्ति परंप्रगत विशाधाराओं को स्वतंत रूप से तर्क की कसोटी पर कशने लगा था व्यक्ति व्यग्यानिक धंग से किसी बात की व्याख्य करने के उपरांथ ही उसे शिवकार करने लगा था दूसरा है स्वतंत रूप से व्यक्तित का विकास पुनर जागरान ने व्यक्ति को अंद विश्वासों प्राचीन परंप्राव धार्मेक बंधनों से छुटकारा दिलवाया ताकि वैं स्वतंत रूप से अपने व्यक्तित का विकास कर सके मानववाद का विकास पुनर जागरान ने मानववादी विशाधारा को प्रसारिक किया मद्यकाल में चर्फ तथा विशेज जोर दे रहा था इस संसार में जन्म लेना ही घोर पाफ है अता है व्यक्ति को इस जीवन का आनन लेने के इस्थान पर लोग को सुदानना चाहिए इसके लिए यह आवशक है कि वह व्यक्ति तपस्या तथा निव्रति मार्ग द्वारा मुक्ति साप करने के लिए प्रत्न करे इसके विप्रिन पुनजागरान ने व्यक्ति को इसी जीवन में भरपूर आनन उठाने के लिए प्रेडित किया और मानजीवन को सारतक बनाने का संदेश दिया पुनाजागरण ने व्यक्ति को धर्म और मोच के इस्तान पर समस्थ मानव समाज के उत्यान के लिए तेरित किया चौथा है देशी भासाओं का विकास पुनाजागरण ने देशी भासाओं के विकास में अतियन महात्मून भूहिन का निभाई यूरोब में अभी तक केवल यूनानी और लेटिन भासाओं में लिखे गए गरंथों को ही महात्मून माना जाता था लेकिन पुनाजागरण के कारण यूरोपी विद्वानों ने जन साधान की बोल चाल की भासाओं में पुस्चकों की रश्चना की ताकि जन साधान उनका अध्यन कर अपने विक्षित का विकास कर सके इस प्रिकार पुना जागरण ने जन साधारन की बोल चाल की भासा को महत प्रदान कर देशी भासाओं का विकास किया। पांचमा है राष्टी की भावना का विकास। पुना जागरण काल में राष्टीता की भावना का विकास प्रारम हुआ। इसके परणाम सरूप पच्छी में यूरोब में अनेक राष्टी राजों का उत्तर्थ हुआ। इन राजों के साथों ने प्रजातन को सदोन बनाने क कि शर्म है व्यज्ञानिक विचाधारा का विकास कोना जागरान के परणान सरूप व्यज्ञानिक विचाधारा का विकास हुआ पुन्जाग्रान के कारण व्यक्तिन ने प्रत्य विश्य का निरिच्छन, अन्वेशन एवन जाच करना प्रारम कर दिया, इस प्रकार व्यज्ञानिक विशाधारा ने मर्द काल में व्यक्त, अंद्विश्पासों और कुरूतियों को अविश्कार कर दिया. सात्मा है कला में याथार था, पुन्जाग्रान काल की कला में याथार चित्रन नर्षेंगिंग सोंदर की अभिवेक्ति हुई प्रोफेसर ममिया प्रसाद सेन के नुसार, अरंबिक पुन्जाग्रान कालीन सबसे आश्यजनत गोण था, उसका नर्षेंगिंग सोंदर यह एक एसी सेली थी जिसमें कुछ भी आ प्रकर्टिक नहीं आता कहीं भी ऐसा नहीं लगता कि अतरिक स्रम किया गया है लियोनार्ड डी विंसी राफेल और माइकेल एंजेलोग की चित्रकला में ये विशेष्टा दिश्तिगोत होती है पुनाजागरान काल की स्रित्रकला में सहज, सौंदर वा प्रकर्टिवाद के दर्शन होते हैं जो वास्तविक मानवतावादी सेली है आठमा है वानेजबाद वा पुन्जीबाद पुनाजागरान आंदूलन के कारण व्यवशाई एबं वानेजबाद में लोगों की रूची बढ़ने लगी जिसमें वानेजबाद वा पुन्जीबाद का विकास हुआ तातकालिन समाज में व्यवशाई बेंकर उद्योपती बुद्धी जीवी एबं व्यग्यानेगों का महत बढ़ा तथा वानेजबादी नीतियों तथा सास्वों के समर्चन से पुन्जीबादी एबं अध्यव्यवस्ता पर नियंटन कर लिया गया नौम है राष्टी राज्यों की स्थापना पुन्जाग्रान की एक अन्यविशिस्ता लोगों में बरती हुई राष्टी भावनाई थी शिर्ट का प्रभुत्य समाव होते ही सासक तथा जनता अपने देश को स्रमत तसा सक्ती साली बनाने का प्यास करने लगी वानेज व्यवसाई उद्योग व्यवापार स्यनेक शक्ति लोग-कंत्रिक व्यवस्ता की इस्थापना द्वारा अपने देश को उन्नत बनाने की राष्टी भावना लोगों में जागरत हुई पढ़नाम सैनेशन राष्टी राजों की इस्थापना होने लगी दस्मा है सिथ्था में सुधार पुन्त जागरान की विशेष्था यह भी थी की साथकालिन पुरंप्रागत किया गया विज्ञान वा गनेट के अर्ध्यान पर विशेष बल दिया गया इसके अच्छिस्चकों की निख्टी के द्वारा भी बेवस्ता में